हमको लैब में डायरेक्टली पता चल गया कि 44 ग्राम हमको क्या मिल जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड मिल जाएगा। तो उसके अकॉर्डिंग हम लोग उसकी कैपेसिटी का एक सिलेंडर तैयार करेंगे। ओके, कितना मोल रहेगा, वन मोल ही रहेगा। चलो भाई, अगर मैं अगर बोलता हूँ कि चलो ठीक है, अब लैब में मेरे पास 16 ग्राम भी नहीं है, मैं सिर्फ उसको 4 ग्राम दे सकता हूँ। ओके, कितना, 4 ग्राम इसके, ठीक है। तो क्या करेंगे भाई, 4 ग्राम देंगे तो 4 से तो उनको डिवाइड कर दो, कितना रिक्वायर्ड आ रहा है पता चल जाएगा। ठीक है, 4 है, 4 से आप डिवाइड करोगे 4 ग्राम तो 4 4 जाएगा, वैसे ही इसको 4 से करते 11 ग्राम बन जाएगा ये। ठीक है, मतलब 4 ग्राम अगर हम ऐड करेंगे तो 11 ग्राम क्या बनेगा, कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा। Easy, I think is that clear. Okay okay guys, so देखो अब भाई किसके लिए यूज़ कर दिए, मास तो निकाल दिए, अब वॉल्यूम कैसे निकालेंगे देखो। अच्छा, गैस जो होता है वो जरूरी किसमें होता है, वॉल्यूम में होता है। ठीक है, मास तो पता चल गया, वॉल्यूम क्या होगा उसका, देखो वॉल्यूम के लिए हम लोग सेम निकालते हैं। वॉल्यूम का फॉर्मूला लगा दो, number of moles equal to volume given divided by twenty two point four litre. भाई कितना मोल है, 1 मोल है, 1 into x twenty two point four litre, multiply होगा तो 1 मोल का क्या आ जाएगा, twenty two point four litre. Guys अगर आपको बेसिकली ये पता है कि 1 मोल है, ओके, गैस का अगर 1 मोल आ रहा है, कोई भी गैस हो, कोई भी गैस हो, तो कोई भी गैस हो तो याद रखना किसी भी गैस का 1 मोल एग्जैक्टली 22.4 लीटर ही होता है, उसमें कोई चेंजेस नहीं होता एस टी पी पे। ओके, तो ये 22.4 लीटर सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड के लिए नहीं, सल्फर डाइऑक्साइड के लिए, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के लिए, जितने भी गैस हैं उन सब के लिए 22.4 लीटर ही आता है। रीज़न 1 मोल, ये मोल कॉन्सेप्ट का ही रूल है, इसलिए मोलार मास को ऑलरेडी फाइंड आउट करके क्या दे दिया है, 22.4 लीटर। अदरवाइज हम लोग कार्बन का क्या निकालते हैं, मोलार मास निकालते हैं यहाँ पे। ओके, बट यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं करना है। अगर एक मोल का है तो 22.4 लीटर, अगर 2 मोल आ गया तो कितना आ जाएगा ये 44.8 लीटर, अगर हाफ मोल आ गया तो 11.2 लीटर। ईजी। ओके, सो ये हो गया, हमको दोनों चीज़ पता चल गया अभी वॉल्यूम कितना रहने वाला है और उसका मास कितना रहा है। मतलब 22.4 लीटर है, ये लीटर है यानी उसकी कैपेसिटी जो रहेगी सिलेंडर की, उसमें कितना वेट का गैस जाएगा, 44 ग्राम का। ये डिफरेंट होता है बस 44 ग्राम, लेकिन लीटर वॉल्यूम सेम रहता है। चलो ठीक है, ओके एक और एग्जांपल है, देखो, find volume of carbon dioxide produce. कोई कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हो रहा है, उसके वॉल्यूम फाइंड आउट करना है। When 50 gram of calcium carbonate is heated. देखो पहले वाले जो बताया था वैसे ही 50 gram of carbon calcium carbonate is heated. अब लैब में हम लोग हैं, हम लोगों को कोई एक्सटर्नल आए, उन्होंने बोला कि चलो बेटा 15 ग्राम मैं क्या दे रहा हूँ तुमको, कैल्शियम कार्बोनेट दे रहा हूँ। अब तुम बताओ कि कितना अमाउंट में कैल्शियम ऑक्साइड बनेगा, कितने अमाउंट में कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा।
भाई एक बात याद रखना, प्लस माइनस का, अगर आप इसमें से एक अमाउंट भी निकाल लेते हो, अगर इसका आप लोग क्या निकालोगे, मास निकाल दोगे, तो इसके मास को इसके साथ माइनस कर दो, ऑटोमेटिकली कैल्शियम ऑक्साइड का निकल जाएगा। मतलब आपको सिर्फ एक चीज़ का फाइंड आउट करना है। And law of conservation of mass तो पता ही है। ओके, सो या तो उससे निकाल सकते हो या तो डायरेक्टली स्टोइकियोमेट्री से निकाल सकते हो। ठीक है, अब देखो कैसे निकालेंगे। भाई मास दे दिया है हमको, पहले तो केमिकल इक्वेशन लिख लो, देन उसको बैलेंस कर दो, बैलेंस है। ओके, हीट कर रहे हैं, 50 ग्राम क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट है। हमको फाइंड आउट करना है कि कैल्शियम जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो कितना फाइंड आउट हो रहा है। ओके, कितना प्रोड्यूस हो रहा है। अब देखो इसके मोल्स कॉन्सेप्ट, इसमें भी कुछ नहीं है, मतलब वन मोल अगर कैल्शियम कार्बोनेट बर्न हो रहा है तो one mole calcium carbon oxide दे रहा है और वन मोल कार्बन डाइऑक्साइड दे रहा है। ओके, अब देखो 50 ग्राम है तो number of mole given mass molar mass कितना गिवन दिया है भाई, 50 ग्राम डिवाइडेड बाई इसका मोलार मास निकालो। कार्बन, कैल्शियम है, कैल्शियम का हो जाता है 40, 20 इसका हो गया तो टू पॉइंट फोर्टी हो जाता है। ओके, कार्बन का जानते ही हैं 12 होता है, प्लस ऑक्सीजन का होता है 16, कितने हैं 3, 16 3, तो 50 आप मल्टीप्लाई करोगे तो 100 आ जाएगा, 50 100 आ गया। ओके, तो वन ज़ा और टू ज़ा, मतलब हाफ, हाफ मोल हो रहा है। अगर 50 ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट दे रहे हैं तो कितना आ रहा है, हाफ मोल, यानी 0.5 मोल। मतलब अगर मैं इसको अगर हमको एक मोल चाहिए होता तो कितना लगता, 100 मोल, 100 ग्राम, सॉरी 100 ग्राम लगता, 100 मोल तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। ओके, 100 ग्राम। चलो अब हाफ मोल की बात हुआ है तो हाफ मोल के अकॉर्डिंग अगर कैल्शियम कार्बोनेट का 50 ग्राम, कैल्शियम कार्बोनेट का 50 ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट को हाफ मोल कर रहा है तो कार्बन डाइऑक्साइड का भी कितना यूज़ करेगा, ये एक ही है ना, अगर दो होता तो वन हो जाता, हाफ करोगे इसको भी, अगर ये हाफ हो रहा है तो इसको भी हाफ करोगे, रीज़न सबका एक एक मोल ही यूज़ हो रहा है। तो ये जो कॉन्सेप्ट है ये क्लियर कर देता है कि अगर ये 0.5 मोल है तो ये भी कितना हो जाएगा 0.5 मोल, रीज़न वन ही है, दोनों सेम है। अगर ये टू होता और ये वन होता, समझो बात को, ये टू होता ये वन होता तो एक मोल कैल्शियम ऑक्साइड इसका हाफ मोल कार्बन डाइऑक्साइड बनाता। बाई चांस अगर ये वन होता और ये टू होता तो इसका half mole calcium carbonate one mole carbon dioxide बनाता। मतलब जस्ट हाफ हाफ करना है, जैसा ये है वैसे इसको भी करना है, डिवाइड कर देना, जस्ट मोल आएगा उसी मोल से डिवाइड कर दो इसके मोल को, जो केमिकल इक्वेशन में थी। अब देखो भाई हमको नंबर ऑफ मोल पता चल गया, मास पता चल जाएगा। सो एन यानी number of mole equal to given volume divided by 44.4 litre, gas है, गैस के लिए यूज कर रहे हैं। Okay, 0.5, okay number of mole है इक्वल टू एक्स एग्ज्यूम करना है डिवाइडेड बाई 44.4 लीटर, मल्टीप्लाई कर दो भाई, हाफ करना है, 22 का हाफ कितना होगा 11.2, तो x equal to 11.2, okay two है ये टू, 11.2 लीटर।
मतलब जो कार्बन डाइऑक्साइड होगा उसका सिलेंडर हमको 11.2 लीटर का चाहिए होगा। रीजन हाफ मोल है, अगर वन मोल होता तो कितना होता, 22.4 लीटर है। ये तो अप्रॉक्स है ना, ये तो कॉन्सेप्ट ही बताता है, लू लू जो लू गैस कॉन्सेप्ट है वो उसके अकॉर्डिंग। ओके ओके गाइस, चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन है, देख लो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है, थोड़ा सा टफ होने वाला है लेकिन होगा बहुत इजी, Chemistry है, समझ लिए तो सब क्लियर है। देखो find mass of carbon dioxide produce, अभी भी कार्बन डाइऑक्साइड का ही निकालना है। When 5.8 gram of butane is he burned, भाई ब्यूटेन है वो जल रहा है तो 5.8 ग्राम जलेगा तो कितना मास कार्बन डाइऑक्साइड दे रहा है, प्रोड्यूस कर रहा है, उसको हमको फाइंड आउट करना है। भाई निकाल लेते हैं। यहाँ पे केमिकल क्या दे दिया है, फॉर्मूला दे दिया है, आप आंसर लिखो, ठीक है, आंसर लिखिए। अच्छा दो चीज़ें हैं यहाँ पे, फर्स्ट कंडीशन ये है, सेकंड कंडीशन क्या बोलता है, and also find carbon dioxide required in mass, कितना ऑक्सीजन इसमें रिक्वायर्ड भी हो रहा है जलने के लिए, यानी 5.8 ग्राम को जलाने के लिए कितना ऑक्सीजन चाहिए वो भी निकालना है। चलो ठीक है, पहले फर्स्ट को निकाल लेते हैं। तो देखो भाई बैलेंस कर लेते हैं केमिकल फार्मूला को, तो बैलेंस करोगे तो ये आएगा two thirteen eight ten. Reason ये है, मैं इसको पहले से ही राइट इसलिए किया हूँ क्योंकि वीडियो लेक्चर बहुत लंबा हो जाएगा अगर मैं रीड करना स्टार्ट करूँगा, ओके राइट करना स्टार्ट करूँगा तो। तो पहले ही ऐसे में क्या है, तो बहुत सारा सिलेबस कम कवर होता है। देखो भाई अब देखो इसका मतलब क्या बोल रहा है, इसका मतलब ये बोल रहा है कि टू मोल जो ब्यूटेन होता है वो कितना मोल कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है, एट मोल। भाई समझो कॉन्सेप्ट को, टू मोल जो ब्यूटेन है वो एट मोल क्या बनाता है, कार्बन डाइऑक्साइड। और टू मोल ब्यूटेन को जनरली बर्न होने के लिए थर्टीन मोल क्या चाहिए होता है, ऑक्सीजन चाहिए होता है। ये बैलेंसिंग ये जो है फॉर्मूला वो बता रहा है। अब हमको फाइंड आउट ये करना है कि कितना ग्राम दिया है भाई, 5.8। अब 5.8 ग्राम में कितना मोल होगा वो तो निकालने के बाद ही पता चलेगा, फिर इसके अकॉर्डिंग उसको डिवाइड कर देंगे। अब चलो 5.8 गिवन मास में लगा दो, given mass molecular mass, given mass कितना है भाई 5.8, बट मॉलिक्यूलर मास की बात करें तो कार्बन कितना होता है 12 into four, hydrogen one into ten, ये आ जाएगा आपका 5.8 डिवाइडेड बाई 58, काटोगे तो 0.1 मोल ही आएगा भाई। देखो 5.8 15, ठीक है, ten time one time one by ten मतलब zero point one mole, zero point one mole आ गया भाई। चलो पुट कर दो यहाँ पे, मतलब zero point one mole, zero point one mole किसका, सी फोर एच टेन का। मतलब क्या, if two mole C four H ten जो दो मोल है ब्यूटेन का वो देता है एट मोल कार्बन डाइऑक्साइड, तो वन मोल कितना देगा भाई, वन मोल ब्यूटेन जो होगा वो उसका हाफ कर दो भाई, फोर मोल कार्बन डाइऑक्साइड देगा, तो फिर zero point one mole butane कितना देगा, zero point four mole carbon dioxide.
अब ये कैसे पता चला भाई, सीधी सी बात है, इजीली आप फाइंड आउट कर सकते हो। वन मोल जब वन मोल जो है वो फोर मोल दे रहा है तो इसको फोर मल्टीपल बढ़ा दो ना। वन मोल का जो वैल्यू है वो फोर मोल के बराबर है, इसको मल्टीप्लाई कर दो फोर से, तो फोर मोल आ जाएगा आपको, कितना वैल्यू है पता चला। वन मोल का ही कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, वन मोल निकल गया तो डायरेक्ट निकाल सकते हैं। ओके नेक्स्ट देखो गाइस, हमको पता चल गया number of mole zero point four, number of mole लगा दो यहाँ पे, number of mole given mass molar mass, number of mole zero point five assume कर दिए। अब मोलार मास, मोलार मास किसका भाई, मास है ना, हमको क्या पूछा है, मास ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। यहाँ पे वॉल्यूम पूछता तब 22.4 लीटर डालते, यहाँ पे मास की बात हुआ है तो मास, चलो भाई कार्बन डाइऑक्साइड का मास निकालो। ये हो गया कार्बन का 12 प्लस ऑक्सीजन 16 इंटू टू आ गया, तो 44, 44 को 0.4 से मल्टीप्लाई कर दो, एक्स की वैल्यू आ जाएगी, तो x equal to forty four into zero point four, seventeen point six gram क्या प्रोड्यूस होगा आपका, कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होगा। अगर हम लोग क्या कर रहे हैं, 5.8 ग्राम ब्यूटेन को क्या कर रहे हैं, बर्न कर रहे हैं। चलो ठीक है, बर्न तो पता चल गया कितना प्रोडक्ट होने वाला, बट 5.8 ग्राम ब्यूटेन को कंप्लीट कंबर्सन करने के लिए कितना ऑक्सीजन रिक्वायर्ड होगा वो भी तो फाइंड आउट करना है। सेकंड पॉइंट, तो सेकंड में आ जाओ भाई, चलो। सो ऑक्सीजन रिक्वायर्ड, अब ऑक्सीजन रिक्वायर्ड में देखो भाई, जब टू मोल जो था उसको बर्न करने के लिए थर्टीन मोल चाहिए। देखो टू मोल ब्यूटेन को रिक्वायर्ड कितना हो रहा है, थर्टीन मोल ऑक्सीजन रिक्वायर्ड हो रहा है, तो वन मोल को कितना रिक्वायर्ड होगा भाई, थर्टीन को टू से डिवाइड कर दो या हाफ कर दो थर्टीन का, थर्टीन का हाफ कितना होगा भाई, सेवन पॉइंट फाइव, ठीक है, no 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 six point five, six point five इसका हो जाएगा, बट जरूरी करना है तो thirteen point two moles oxygen. अब कितना मोल है हमारे पास ब्यूटेन का, जीरो पॉइंट वन, जो zero point one mole butane is required oxygen to thirteen point two, thirteen by two multiply zero point one. ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। उसका हाफ पहले हो गया था कितना, या फिर आप डायरेक्टली हाफ कर लो ना, इसका हाफ करोगे तो कितना आएगा, six point five, six to जा ट्वेल्व, फाइव फाइव थर्टीन। अब सिक्स पॉइंट फाइव डिवाइड कर लो भाई, ओके, या फिर देखो डायरेक्टली यहीं से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। मोल्स ऑक्सीजन तो जीरो पॉइंट सिक्स फाइव मोल आ जाएगा, ओके। Zero point six five mole जब आया, यानी सिक्स पॉइंट फाइव है, एक मोल और पीछे चला जाएगा, तो जी one zero six point, zero point six five mole of oxygen required होगा, कितना, zero point one mole butane को जलाने के लिए, बर्न करने के लिए। अब देखो number of mole find out हो गया भाई, फाइंड आउट हो गया zero point six five mole, given mass वही तो निकालना है, तो x divided by molar mass तो पता होगा ऑक्सीजन का कितना है भाई, sixteen, sixteen into two, two कर दो, आ गया थर्टी टू, थर्टी टू को मल्टीप्लाई कर दो, देन एक्स की वैल्यू आ जाएगी आपके लिए zero point six five into thirty two. कितना आएगा गाइस, फाइंड आउट करो। चलो ये फाइंड आउट करके आप यहाँ पे number of required mass number आप लिखोगे। देन ये जितने भी लोग कर रहे हो यहाँ का जो वैल्यू आएगा, number required, oxygen required for this complete process combustion, तो उसके लिए फिर मेरे को आप यहाँ पे वैल्यू लिख के व्हाट्सअप में सेंड करो कितना रिक्वायरमेंट हो रहा है। समझ में आ रहा है? पता तो चले कि कितने लोग स्टडी कर रहे हैं, देख रहे हैं कि नहीं देख रहे हैं, ठीक है। अदरवाइज इस तरह से पढ़ाना, एक नोट्स वाइज पढ़ाना फिर बेकार हो जाएगा मेरे लिए। ओके ओके गाइस, जितने लोगों का कमेंटमेंट आएगा मैं समझूँगा उतना का ही अटेंडेंस आ रहा है। समझ में आ रहा है? तो आप लोगों को ये भूलना नहीं है, या इसका वैल्यू निकाल के आपको सेंड करना है रिक्वायरमेंट का। ओके, नेक्स्ट is, next देखो गाइस क्या है, find mass of copper carbonate required to produce 11.2 litre of carbon dioxide STP। भाई वो तो जरूरी ऐसे ही दिख रहा है मेरे को, अगर आप लोग अच्छे से देख रहे होगे तो यहीं से समझ में आ जाएगा, नहीं तो फिर छोड़ो। देखो हमको रिक्वायरमेंट किसका निकालना आपकी बार, प्रोडक्ट का। कितना प्रोडक्ट चाहिए अगर हमको 11.2 लीटर कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करना है, यानी प्रोडक्ट का पहले ही पता है, हमको रिएक्टेंट फाइंड आउट करना है। प्रोडक्ट का मास वॉल्यूम कितने दे 11.2 लीटर, यानी कार्बन डाइऑक्साइड दे दिया 11.2 लीटर। हमको कॉपर कार्बोनेट की वैल्यू निकालनी है। ओके चलो देखो बैलेंस तो है ही, एक मोल इसका एक मोल ही बना रहा है, एक मोल इसका भी बना रहा है। चलो अब देखो 11.2 लीटर है, क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड। अब number of mole given mass, molar mass 22.4 litre. Number of mole तो नहीं दिया है, वही तो फाइंड आउट करना है। गिवन मास दिया है, वो गिवन मास नहीं, गिवन वॉल्यूम ले सकते हो। ओके गिवन वॉल्यूम कर लो इसको, या फिर वॉल्यूम गिवन, ठीक है, एक ही मतलब है। वॉल्यूम कितना है भाई, 11.2 लीटर डिवाइडेड बाई 12.4 लीटर। ऐसे ही यहीं पे समझ में आ जाना चाहिए कि 11.2 लीटर जो है वो फोर्टीन, 22.4 लीटर का हाफ है, तो हाफ मोल ही होगा। तो ये आ गया भाई 0.5 मोल, मतलब हाफ मोल। मतलब अगर इसका हाफ मोल हो रहा है, 0.5 मोल हो रहा है कार्बन डाइऑक्साइड, तो ये भी तो हाफ मोल ही होगा, यानी यहाँ पर भी रिक्वायर्ड कितना होगा, 0.5 मोल्स। समझ में आया? चलो आ जाओ यहाँ पे देखो, अगर 1 mole of carbon dioxide produce करता है, प्रोड्यूस हो रहा है 1 मोल ऑफ कॉपर कार्बोनेट से, ओके, सो 0.5 mole of carbon dioxide produce होगा 0.5 कॉपर कार्बोनेट से। यूज़ कर दिए, इसका हम लोग को क्या निकाल देंगे, मास निकाल देंगे। Number of mole given mass, molar mass. Given mass भी कितना है, 0.5 इंटू एक्स एज्यूम किए। अब इसका मोलार मास देखो भाई, कॉपर का होता है 64, कार्बन का हुआ 12 प्लस 16, ऑक्सीजन का 3 है तो 3।
वन ट्वेंटी फोर आ जाएगा। मल्टीप्लाई कर दो इसके साथ, तो मल्टीप्लाई करोगे सिक्सटी टू ग्राम क्या आ जाएगा इसका कॉप, आपका कॉपर कार्बोनेट का। मतलब इजी है, अगर आपको कोई भी एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है तो आपकी बाकी कॉन्सेप्ट जो है वो ऑटोमेटिकली क्लियर हो जाएगा। अब बोलोगे कि ये फर्स्ट जो होगा सर वही नहीं देगा तो, तो भाई आप बनाओगे। आपको लैब में हम लोग क्या करते हैं, टी स्पून ही लेते हैं ना, उस टी स्पून को आप कैलकुलेट कर लो बैलेंस में कितना बैलेंस हो रहा है, उसके अकॉर्डिंग फिर आप इक्वेशन सेट करके अपना बता सकते हो कि कितना प्रोडक्ट बनने वाला है, कितना रिक्वायरमेंट होने वाला है। ओके, आई थिंक ये steiochemistry जो होता है, स्टोमेट्री, ये आपको टोटली क्लियर हो गया होगा। अगर कोई प्रॉब्लम होगा तो आप कमेंट कर सकते हो। Okay guys.